इस Question में दिया है कि केंद्र O के साथ एक वृत्त में ACBO समांतर चतुर्भुज है, जहां C बिंदु, C एक बिंदु है जो चाप AB पर स्थित है। AOB का माप पूछा है। देखो एक वृत्त बना लेते हैं हम, ये वाला एक वृत्त हो गया, ठीक है। इसका सेंटर में मुझे लेना है, वो लेना है O, यहाँ पे हो गया ये centre O, ठीक है। अब इसने बोला कि ACBO एक समांतर चतुर्भुज है। आपको क्लियरली दिख रहा है कि O पॉइंट है वो वृत्त का सेंटर भी है, तो मैं इसको लेते हुए एक समांतर चतुर्भुज अगर बनाऊंगा तो इस टाइप से बनेगा कुछ, ठीक है, इस टाइप से। ये पॉइंट हो गया मेरा A, ये हो गया C, ये हो गया B और ये हो गया O। अब आपको पता है कि समांतर चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं है वो बराबर होती है, तो अब मुझे पता है कि ये और ये इक्वल है, आमने सामने की भुजा, बट मुझे ये भी पता है कि ये और ये रेडियस भी है, तो ये और ये भी इक्वल होगी, ठीक है। तो चारों भुजाएं आपस में क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखना, हमें पूछा क्या है, AOB का माप पूछा है। AOB मैं आपको इस कलर, ऑरेंज कलर से लगा दूंगा, ये वाला एंगल पूछा है आपको, ठीक है। अब देखो मैं आपको यहां से क्लियर करता हूं, ये वाली साइड ये क्या होगी मेरी, ए को मैंने बी से मिला दिया, ठीक है, ए को बी से मिला दिया। तो अब देखो कि मैं इस एंगल को क्या लेता हूं, थीटा लेता हूं, ले लिया मैंने। अब ए बी जो हमारे कॉर्ड है वो सर्कल की सरकमफ्रेंस पे क्या एंगल बनाएगी, हमने यहाँ पे मिला दिया इसको, ठीक है। तो जो ये वाला एंगल होगा ये कितना होगा, ये एंगल होगा वो होगा थीटा बाई टू, और इस पॉइंट को मैं पी ले लेता हूं, ठीक है। इस पॉइंट को मैंने पी ले लिया। अब आप ध्यान से देखो, मेरे पास एक और चक्रीय चतुर्भुज बन रहा है। कौन सा चक्रीय चतुर्भुज बन रहा है मेरे पास, ये वाला देखो। हम्म, कलर अपना कौन सा सही रहेगा इसके लिए, इस कलर से करता हूं, ठीक है। ये वाला देखो, ये चक्रीय चतुर्भुज है, ये ये ये, सॉरी सॉरी सॉरी, चक्रीय चतुर्भुज P A C B P, ये एक चक्रीय चतुर्भुज बनेगा। आप ध्यान से देखना, यहां से लेके यहां से लेके यहां से लेके यहां तक ये चक्रीय चतुर्भुज बन रहा है। लाइन में दिखाऊं तो ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, करेक्ट। तो चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री। तो आपको देखोगे थीटा बाई टू प्लस Theta by two plus angle C A C B, angle A C B ये कितना होगा? 180 डिग्री। ठीक है, आपको पता है कि समांतर चतुर्भुज के आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कितना होगा? ये वाला एंगल जो ए सी बी है समांतर चतुर्भुज का और ये वाला थीटा जो हमने माना था वो दोनों इक्वल होगा, तो ये भी थीटा होगा। तो यहाँ पे मैं थीटा पुट कर दूंगा ए सी बी की जगह, theta by two plus theta equal to कितना हो गया? 180 डिग्री। ये हो जाएगा three theta by two equal to 180 degree. यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी? तीन सौ साठ बटा तीन, एक सौ बीस डिग्री। और मैंने पूछा क्या था? थीटा ही पूछा था, तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? 120 डिग्री, जो ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है हमें, ठीक है।